Hello friends, आज आप मेरे साथ राजपूती कुर्ती काँचली स्टाइल जम्फर की कटिंग और स्टिचिंग देखने वाले हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर और साथ ही चैनल को ज़रूर Subscribe कीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने फैब्रिक ले लिया है और साथ में ये नाप लिख रखा है और ये जो फैब्रिक है ये है मेरे पास डेढ़ मीटर। ये क्योंकि ब्लाउज पीस वाला था उस हिसाब से मैंने डेढ़ मीटर लिया है, अदरवाइज़ ये सवा मीटर में भी बन जाता है। तो यहाँ पर लंबाई हमें बनानी है, आप अपने हिसाब से कर सकते हैं कम ज़्यादा। लंबाई मैं बना रही हूँ चौबीस इंच, सीना बत्तीस इंच, शोल्डर है चौदह इंच, आस्तीन की लंबाई साढ़े नौ इंच और इसकी जो गोलाई है वो है दस इंच। तो इस नाप से हम कटिंग करेंगे। मैंने आपको पहले ही कहा है लंबाई चौड़ाई जो भी आपको बढ़ानी है आप थोड़ा बहुत बढ़ा सकते हैं। तो हमारी जो लंबाई अगर चौबीस है तो हमें चौबीस का चौबीस लेना है, क्योंकि ऊपर और नीचे जो हाफ हाफ इंच सिलाई मार्जिन जाएगा उतनी की उतनी वापस उसमें मगजी आ जाएगी। तो कपड़े को हमें डबल फोल्ड करना है चौबीस इंच में। तो ये देखिए मैंने डबल फोल्ड कर दिया है चौबीस इंच में। तो इसको हम एक बार और फोल्ड कर देंगे और ये जो है फोर फोल्ड हो जाएगा और ये फोर फोल्ड हमें करना है नौ इंच में, क्योंकि हमारा चेस्ट जो है वो है थर्टी टू, उसका वन फोर्थ हो जाएगा आठ इंच और एक इंच का मैं इसमें सिलाई मार्जिन रख रही हूँ, यानी कि नौ इंच। तो ये फोर फोल्ड हो गया है। अब देखिए शोल्डर है हमारा चौदह इंच, तो उसका हाफ हो जाता है सात इंच। तो हमें इसमें से कुछ भी कम ज़्यादा नहीं करना है, सात का सात लेना है। जो सिलाई मार्जिन जाएगा उतनी की उतनी वापस उसमें मगजी आ जाएगी। और यहाँ पर आर्म होल की जो लंबाई है वो लेनी है हमें आठ इंच, क्योंकि आपको पता है आर्म होल पर भी मगजी आएगी तो उस हिसाब से थोड़ा सा ज़्यादा लेना होता है। तो यहाँ पर आठ इंच पर निशान लगाकर आर्म होल की गोलाई दे देनी है। अब देखिए फिटिंग की साइड से हमें जो चाक खुली रखनी है वो लेंगे हम आर्म होल से साढ़े नौ इंच पर, और यहाँ पर पौन इंच हमें इस तरीके से गोलाई लेनी है, ताकि जब हमारी नीचे वाली मगजी आए तो कॉर्नर नहीं निकले। अगर हम ये कटिंग नहीं लेंगे तो हमारे जो कोने हैं कुर्ती के वो बाहर के साइड में निकल जाएंगे। अब देखिए आप चाहें तो यहाँ कुर्ती पर डार्ट लगा सकते हैं बीच में, और अगर आप नहीं चाहें तो यहाँ पर साइड फिटिंग की साइड से हाफ इंच आप इसको कटिंग दे सकते हैं, कमर के लिए शेप दे सकते हैं। और अगर आप डार्ट लगाना चाहते हैं तो इस तरीके से ऊपर से दस इंच पर एक मार्क करके और ये इस तरीके से पाँच छः इंच की आप डार्ट लगा सकते हैं। तो इस तरीके से भी फिटिंग कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप यहाँ पर हाफ इंच कटिंग ले लें। तो ये मैंने हाफ इंच गोलाई दे दी है।
और ये ऊपर की साइड मैंने कट कर लिया है, दो हिस्सों में डिवाइड कर लिया। अब देखिए खोल लेंगे इसे और जो एक पोर्शन है वो बीच में कट का निशान लगाकर इसे हटा लेंगे, अलग कर लेंगे और इसको वापस से फोल्ड कर लेंगे और आगे वाले हिस्से में हम गले की कटिंग लेंगे। तो यहाँ ऊपर से मैं चौड़ाई ले रही हूँ दो इंच, क्योंकि चेस्ट हमारा बत्तीस ही है, अगर ज़्यादा हो चौंतीस या छत्तीस तो यहाँ से आप सवा दो ले लें। और इस गले की लंबाई ये रख रही हूँ मैं साढ़े नौ इंच। और अगर आप सिंपल जम्फर बनाते हैं तो यहाँ पर गले की लंबाई जो है वो साढ़े आठ इंच रख सकते हैं। अब क्योंकि हम इसमें कुर्ती कांचली का शेप देंगे इसलिए मैं इसे ले रही हूँ कुर्ती के बराबर ही साढ़े नौ इंच। अब यहाँ पर जो है चौड़ाई लेनी है हमें, तो ये चौड़ाई मैं ले रही हूँ साढ़े तीन इंच, क्योंकि हमारा चेस्ट जो है वो थर्टी टू ही है, बत्तीस ही है। अगर इससे ज़्यादा हो तो यहाँ पर आप चार इंच तक ले सकते हैं। तो ये चौको डब्बा बना लिया मैंने साढ़े तीन इंच चौड़ाई में, ऊपर से दो इंच का मार्क है ही है। और नीचे की साइड में यहाँ पर लगाएंगे हम तीन इंच पर एक निशान, और ऊपर जो हमने दो इंच पर निशान लगाया था वहाँ से इस निशान को इस तरीके से तिरछा मिला लेंगे और नीचे की साइड इसको दे देंगे हम गोलाई। तो ये जो गला है वो हमें सेम कुर्ती कांचली जो हम बनाते हैं उसमें कुर्ती का गला होता है वही लेना है। और अगर आप सिंपल जम्फर बनाते हैं, कुर्ती कांचली स्टाइल नहीं बनाते हैं, तो इसे हम थोड़ा सा कम लेंगे लंबाई में। चौड़ाई तो सेम ही रहेगी, लंबाई हमें थोड़ी सी कम लेनी है। अब ये है आर्म होल, तो यहाँ आर्म होल को हमें गहराई देनी है हाफ इंच ताकि फिटिंग अच्छी आए। अब हम स्लीव कट करेंगे, तो ये मैंने कपड़े को डबल फोल्ड कर लिया है। उसके बाद इसे एक बार और फोल्ड करेंगे, यानी कि फोर फोल्ड हो जाएगा। और जैसे स्लीव हम ब्लाउज में कटिंग करते हैं बस वही सेम करनी है। तो यहाँ पर हमें लंबाई बनानी है साढ़े नौ इंच, तो हम साढ़े नौ का साढ़े नौ ही लेंगे क्योंकि मगजी आ जाएगी। जितना मार्जिन ऊपर नीचे सिलाई में जाएगा उतनी हमारी मगजी वापस आ जाएगी। दस इंच है इसकी गोलाई आगे से, तो उससे पहले साढ़े तीन इंच हमें आर्म होल के लिए एक निशान लगाना है। तो ये साढ़े तीन इंच पर मैंने एक सीधी लाइन खींच ली है। अब जो आगे की गोलाई है दस इंच, उसका हाफ ले लेंगे पाँच इंच, और यहाँ पर ऊपर जो लाइन खींची है वो हम लेंगे सात इंच। तो इसको सीधा कर लेंगे। और उसके बाद में हमने जो मार्जिन रखा था एक इंच कुर्ती में, तो वही मार्जिन हमें स्लीव में भी रखना है एक इंच का। और यहाँ से हम इसे दे देंगे गोलाई। और उसके बाद जो अगले दो हिस्से हैं उसे हमें गहराई देनी है हाफ इंच की।
तो ये हमारी स्लीव हो जाएगी। अब ये जो बचा हुआ फैब्रिक है तो ये इस तरीके से बिल्कुल चौकोर लेकर हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे और इससे हमें अपनी मगजी की कटिंग करनी है। देखिए चौकोर है बिल्कुल, तो उस हिसाब से यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है और इस तरीके से इसे खोलना है। खोलने के बाद एक साइड से कोई भी साइड ये सिलाई बीच में आनी चाहिए और एक साइड किसी भी साइड से आप इसको कट कर सकते हैं। और यहाँ पर हमें मगजी लेनी है सवा दो इंच की। तो इस तरीके से तीन चार आप मगजी कट कर लें जितनी आपकी ज़रूरत है, जितना कुर्ती में लगे। जैसे मैं तीन चार कट कर रही हूँ और कम पड़ेगी तो अभी भी फैब्रिक बचा है काफ़ी। तो सबसे पहले स्टिचिंग करने के लिए सबसे पहले हम मगजी तैयार करेंगे। ये हाफ इंच मैंने मगजी को एक साइड से निकाल लिया है। अब गुणे को आप इस तरीके से रखें कि खींचना नहीं है आपको गुणे को। और नीचे जो मैंने बॉबिन में धागा है वो अदर कलर का डाल रखा है, क्योंकि इसके पास में जब हम दूसरी सिलाई चलाएंगे गुणा निकालते वक्त तो हमें अंदाज़ा बना रहे कि हम कितनी दूरी से मशीन चलाएं और हमारा गुणा जो है वो परफेक्ट आए, एक जैसा आए। अब देखिए पहले आप इस तरीके से गुणे को थोड़ा सा नाखून से प्रेस कर लें तो गुणे में जो है वो सलवटें नहीं आएगी, क्योंकि आपको पता है मगजी हमें खींच कर लगानी होती है और जब हम खींचते हैं तो गुणे में जो है वो सलवटें आ जाती है, कहीं पर मोटा हो जाता है, कहीं पर बारीक हो जाता है। तो एक बार नाखून से प्रेस ज़रूर कर लें। तो सबसे पहले शोल्डर जोड़ लिया है मैंने। अब जो पीछे हमने निशान कट लगाया था सेंटर के लिए, तो वहाँ से मैं अपनी मगजी शुरू करनी है। हाफ इंच मगजी को मैंने छोड़ लिया है और अब क्योंकि गला गोलाई में है तो मगजी को आप जितना हो सके उतना खींच लें। और अगर आपने मगजी में गुणा ऐड करते वक्त अगर गुणे को खींच लिया तो फिर ये मगजी खींचना भी बंद हो जाती है, इसलिए हमें गुणे को बिल्कुल लूज़ रखकर जोड़ना होता है। ये देखिए हाफ इंच हमने छोड़ा था, यहीं पर हमें अपनी मगजी को लाकर रोकना है और यहाँ पर हम कर लेंगे जॉइंट। ये देखिए इस तरीके से जॉइंट हो गया है। अब हम क्या करेंगे, पहले ये जो हाफ इंच हमने मगजी एक्स्ट्रा रखी थी तो वहाँ पर सिलाई चलाकर बाद में ऊपर वाली सिलाई चलाएंगे ताकि गुणा भी दब जाए तो वो कहीं चुभेगा नहीं। तो ये हमारा गला बन गया है। तो जैसे हमने गले पे मगजी लगाई है वैसे ही हमें आर्म होल पर दोनों साइड में भी मगजी जोड़नी है। ये देखिए मैंने दोनों साइड जोड़ दिया है, लेकिन ऊपर वाली सिलाई नहीं चलाई है क्योंकि यहाँ हमें अपनी स्लीव जोड़नी है। तो ये स्लीव है, स्लीव पर आप चाहें तो सबसे पहले आगे की साइड में मगजी लगा लें।
तो स्लीव पर मैंने मगजी लगा ली है। अब देखिए हमें स्लीव को नीचे रखना है और इस हिस्से को हमें ऊपर रखना है, क्योंकि हमने जो मशीन चलाई है मगजी अटैच करते वक्त उसी पर हमें अपनी सिलाई चलानी है दूसरी। और उसके बाद हम एक सिलाई चलाएंगे। ऊपर वाली सिलाई जो है वो आस्तीन जुड़ने के बाद हमें चलानी है। तो दोनों साइड स्लीव जोड़ने के बाद पहले हम गले में जो है वो धागा डाल लेते हैं। जैसे मैंने गट्टी वाला धागा ही लिया है फोर फोल्ड करके, आप चाहें तो दूसरा मोटा धागा कोई भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से सुई से ही हमें धागा डालना है इसमें। ये देखिए इस तरीके से मैंने इसको दूसरी तरफ से निकाल लिया। अब देखिए जितनी गोलाई आ जाए उतना इस धागे को हमें लूज़ रख लेना है। तो ये बिल्कुल गले का गोल शेप आ जाएगा। अब देखिए मगजी में से ये बचा हुआ कपड़ा है मेरे पास, तो यहाँ से दो इंच पर मैंने सीधा कर दिया है और यहाँ पर लगभग छः इंच चौड़ाई में ले लिया है। अब यहाँ से हम लगा देंगे एक सिलाई, और जैसी कांचली बनती है ना उसी साइड से उसी तरीके से वी शेप रख लिया है मैंने, और इस वी शेप पर हमें लगानी है मगजी। तो कुर्ती में से कांचली जितनी नज़र आती है बस उतना हमें शेप इसमें बनाना है। तो यहाँ पर भी हमें मगजी खींचते हुए ही लगानी है और ये ऊपर के साइड में हम मशीन चला लेंगे। और जैसे कांचली में हम सिलाई लगाते हैं बीच वाली, तो इस तरीके से ऊपर सिलाई मगजी के चलाकर हम कोना बना लेंगे। और ये जो है सेंटर का ध्यान रखते हुए कुर्ती में हमें अटैच करना है। तो पहले पिनअप कर लें और उसके बाद एक सिलाई चला दें। ये जम्फर उनके लिए है जो अमूमन कुर्ती कांचली नहीं पहनते हैं, शौकिया रूप से पहनना चाहते हैं, लेकिन कांचली जो है उनको सुहाती नहीं है, वो पहन नहीं पाते हैं, तो वो इस तरीके से जम्फर बनाकर अपना शौक़ पूरा कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम फिटिंग कर लेंगे, एक इंच जो हमने रखा है उसी हिसाब से। और उसके बाद पीछे कॉर्नर से हम अपनी मगजी शुरू करेंगे। तो ये हाफ इंच मैंने मगजी को बाहर निकाल लिया है।
दूसरी साइड भी इसी तरीके से हमें हाफ इंच पर रोकना है और इस तरीके से मगजी को हाफ इंच बाहर निकालते हुए वापस हमें शुरू करना है। ये देखिए इस तरीके से हमारे कॉर्नर बन जाएंगे। और ये लास्ट वाला कोना है, तो वहाँ पर हमें इस तरीके से तिरछा कर लेना है। तो ये हमारा लास्ट कोना बन जाएगा। उसके बाद वैसे ही ऊपर एक सिलाई चलानी है। तो आप इस तरीके से कुर्ती कांचली स्टाइल जम्फर बना सकते हैं, जो आपको कुर्ती कांचली का लुक भी देगा। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और भी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.